हेलो फ्रेंड्स, Sociology के Crash course चैनल में आपका स्वागत है। ये एक Crash course चैनल है जिसमें ugc net और assistant professor exam के पूरे कोर्स को कवर किया जाएगा। तो आज हम संरचनात्मक प्रकार्यवाद और प्रकार्यवाद के बारे में पढ़ेंगे और बिल्कुल आसान भाषा में, यानी आज का ये वीडियो आपने देख लिया तो आप जीवन में कभी भी संरचनात्मक प्रकार्यवाद और प्रकार्यवाद में अंतर को भूल नहीं पाएंगे, ठीक है। तो और ये जानना ज़रूरी है कि हम संरचनात्मक प्रकार्यवादी कब होते हैं, प्रकार्यवादी कब होते हैं, किस इंसान को हम संरचनात्मक प्रकार्यवादी कहेंगे और किसे प्रकार्यवादी कहेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल आसान भाषा में इसको जानिए और अपने जीवन में आप किसी भी इंसान को देखकर बता देंगे कि ये इंसान प्रकार्यवादी है या फिर संरचनात्मक प्रकार्यवादी, यदि आज आपने ये वीडियो अच्छे से देख लिया, समझ लिया। ओके, तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। संरचनात्मक प्रकार्यवाद और प्रकार्यवाद में क्या अंतर है, इसके पहले हमको जानने के, जानना होगा कि, अ, संरचना क्या होती है, ठीक है, और प्रकार क्या होता है। देखिए, हमारी जो, अ, संरचना है, समाज जो है हमारा, ये छोटी-छोटी इकाइयों से बना है। मान लीजिए ये सामाजिक इकाई हो गई, आर्थिक इकाई हो गई, राजनीतिक इकाई हो गई, सांस्कृतिक इकाई हो गई, ठीक है, कोई और इकाई हो गई। तो इनके बीच में क्या होता है, ये अंतःक्रिया होती रहती है। सामाजिक इकाई को राजनीतिक इकाई से काम है, राजनीतिक इकाई को समाज, आर-, आर्थिक इकाई से काम है, आर्थिक इकाई को सांस्कृतिक इकाई से काम है, सांस्कृतिक इकाई से अन्य इकाइयों से काम है। इस तरह से इनके बीच में क्या होती है, अंतःक्रिया होती रहती। सभी इकाइयाँ एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, इनके बीच में अंतःक्रियात्मक आरेख बनता है, ठीक है। इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम संरचना कहेंगे। ओके, और फिर क्या होता है, प्रकार क्या है, समाज की विभिन्न आवश्यकताएं होती हैं, जैसे सामाजिक आवश्यकता हो गई, आर्थिक आवश्यकता हो गई, राजनीतिक आवश्यकता हो गई, सांस्कृतिक आवश्यकता हो गई, धार्मिक आवश्यकता हो गई। इन सारी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए समाज में कुछ संस्थाएं बनी हुई हैं, जैसे मंदिर हो गया, मस्जिद हो गया, विवाह नामक संस्था है, फिर प्रथाएं हैं, रूढ़ियाँ हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये सारी चीज़ें संस्थाएं हैं, इनके द्वारा आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। यदि हमको धार्मिक आवश्यकता की पूर्ति करनी है तो हम मंदिर जाएंगे, तमाम प्रकार की चीज़ें लेकर जाएंगे और पूरा अनुष्ठान के द्वारा हम पूजा करेंगे, ठीक है। विवाह के द्वारा यौन आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। आर्थिक संस्थाओं के द्वारा हम आर्थिक आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, राजनीतिक संस्थाओं के द्वारा राजनीतिक आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये संरचनात्मक प्रकार्यवाद हो गया, यानी हम प्रकार्य कर रहे हैं लेकिन संरच-, संरचना की इकाई के माध्यम से। जब हम संरचना की इकाई के माध्यम से कार्य कर रहे हैं, इकाई क्या है, सांस-, सांस्कृतिक इकाई, सामाजिक इकाई, राजनीतिक इकाई, ठीक है, इनके माध्यम से जो हम अपनी, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं तो क्या हो गया, वो, वो संरचनात्मक प्रकार्यवाद हो गया, ठीक है। और जब हम इकाइयों की परवाह न करते हुए केवल कार्यों पर फोकस होते हैं, ठीक है, केवल कार्यों पर फोकस होते हैं तो वो क्या हो गया, वो प्रकार्यवाद हो गया, ठीक है।
प्रकार्यवाद क्या है? मैंने आपको बताया था कि प्रकार्यवाद का मतलब होता है कि हम इकाइयों की परवाह नहीं करते कि हम आवश्यकताओं की पूर्ति पर्टिकुलर इकाई से ही करें, ठीक है, हम इसकी परवाह नहीं करते, हम केवल आवश्यकता की पूर्ति की बात करते हैं। जैसे यौन आवश्यकता की पूर्ति हो गई तो हम क्या करेंगे, लिव इन रिलेशनशिप, ठीक है, आजकल बहुत तेज़ चलन में है लिव इन रिलेशनशिप जो है, भारतीय संस्कृति को बिल्कुल चुनौती इसको दे रहा है, समझ लो बिल्कुल विपरीत है इसके। फिर खैर ये सब छोड़िए, लिव इन रिलेशनशिप का मतलब क्या है कि हम आवश्यकता की पूर्ति तो कर रहे हैं लेकिन विवाह नामक संस्था से नहीं कर रहे हैं, हम केवल उस आवश्यकता को देख रहे हैं, ठीक है। फिर हो गया बिना मंदिर गए मेडिटेशन द्वारा धार्मिक आवश्यकताओं की पूर्ति। तो धार्मिक क्षेत्र में एक कहावत भी है कि मन चंगा तो कठौती में गंगा। ये क्या है? ये प्रकार्यवाद को दिखा रहा है कि हम मंदिर नहीं जाएंगे, मस्जिद नहीं जाएंगे, हम क्या करेंगे, हम केवल अपने अंदर ईश्वर को देखेंगे कि हमारे अंदर ईश्वर है, ध्यान के द्वारा हम उसको महसूस करेंगे, ठीक है। ये क्या हो गया? ये हो गया प्रकारवादी ढंग धार्मिक आवश्यकताओं की पूर्ति करने का, ठीक है। ऑनलाइन वर्क हो गया, आप घर में बैठ के ही आप ऑनलाइन वर्क कर सकते हैं, आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, धार्मिक संस्था सॉरी आर्थिक संस्थाओं में जाने की आवश्यकता नहीं है। वो भी क्या हो गया, वो भी प्रकारवाद में आ गया। हम संस्था में न जाकर केवल प्रकार कर रहे हैं तो वो प्रकारवाद हो गया। तो बस एक छोटा सा डिफरेंस है दोनों में कि प्रकारवाद में हम केवल कार्य की बात करते हैं और संरचनात्मक प्रकारवाद में हम क्या करते हैं, उस संस्था के द्वारा, उस संरचना में जो संस्था है वो उस संरचना की संस्था के द्वारा अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति की बात करते हैं। लेकिन प्रकारवाद केवल आवश्यकता की पूर्ति की बात करता है। बस एक छोटा सा डिफरेंस है और इसको याद रखिएगा। तो अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।